Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए ढाबा स्टाइल चना दाल की रेसिपी लेकर आई हूँ। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको दाल मसाला की रेसिपी बनाना सिखाया था। आज हम उसी मसाले से ये ढाबा स्टाइल दाल बनाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कप चना दाल ली है। चना दाल को 1 घंटे पहले भिगो के रखा था। उसके बाद इसे कुकर में डाल के पानी डाल के, पानी यहाँ पर आपको जितनी आपकी दाल है उससे 1 से 1.5 इंच पानी ऊपर रखना है और उसके बाद इसको 1 से 2 विसल लगानी है और 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पे रखना है। और उसे करने के बाद ये हमारी चना दाल यहाँ पे रेडी है। तो आप देख सकते हैं कि ये दाल जो है एकदम खड़ी-खड़ी है, हमने इसे एकदम मैशी नहीं बनाया है। तो आपको सिर्फ 2 विसल लगानी है, उसके बाद 5 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे रखना है। और अब हम कढ़ाई में 4 टेबलस्पून तेल डालेंगे। इस सब्ज़ी में तेल थोड़ा ज़्यादा लगेगा क्योंकि यह ढाबा स्टाइल है। तो 4 से 5 चम्मच यहाँ पे तेल डालेंगे। तेल हमारा जैसे ही गर्म होगा हम इसमें 1 टीस्पून जीरा डाल देंगे। साथ ही में 2 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को यहाँ पर हल्का सुनहरा होने तक पकाएंगे। और अब हम इसमें 1 कप बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। इसे भी लाइट पिंक होने तक पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर प्याज का कलर चेंज हो चुका है और अब हम इसमें 1 छोटा चम्मच अदरक डाल देंगे। इसे मैंने ग्रेट करके डाला है। साथ ही में 2 हरी मिर्च, इसे मैंने स्लिट करके डाला है। और इन सबको भी हम 1 मिनट के लिए और पका लेंगे। और अब हम इसमें 1 छोटा चम्मच हल्दी का डाल देंगे। साथ ही में 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। इन सभी मसालों को भी अच्छे से पका लेंगे। और अब हम इसमें 1 कप टमाटर डाल देंगे और इसे भी अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पर मैंने फ्लेम को मीडियम ही रखा है, तो अभी तक मैंने जितनी भी सब्ज़ी पकाई है वो मीडियम फ्लेम पे पकाई है। तो यहाँ पर हमारे टमाटर थोड़े गल चुके हैं। इसमें अब हम 1/4 कप पानी डाल देंगे, इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे 2 से 3 मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाएं। तो देखिए यहाँ पर मुझे 3 मिनट हुए हैं, टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। तो अब हम इसमें अपनी दाल डाल देंगे, इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे।
तो देखिए दाल हमारी यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गई है। इसमें अभी हम एक उबाल आने देंगे। तो देखिए उबाल आ गया है। इसमें अब हम गर्म पानी डाल देंगे। आप यहाँ पे ठंडा पानी भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर हाफ़ कप और वन फोर्थ कप यानी कि थ्री फोर्थ कप गर्म पानी डाल रही हूँ। और साथ ही में वन टेबलस्पून Dal Masala और वन टेबलस्पून Meat masala. जी हाँ, ढाबे पे जब भी कभी आप दाल खाने जाएंगे तो उसमें ये दोनों ही मसाले मिले हुए होते हैं। इन सबको एक बार अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसे ढक कर करीबन पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो आइए दस मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए ढाबा स्टाइल दाल हमारी बिल्कुल रेडी है। बस इसमें एक कमी है, कसूरी मेथी। हम इसमें वन टेबलस्पून कसूरी मेथी डाल देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और दाल हमारे यहाँ रेडी है, लेकिन अभी तड़का बाकी है। तो चलिए इसे ढककर रख देते हैं और तड़का लगा लेते हैं। और यहाँ पर तड़के के लिए पैन में हम वन टीस्पून घी डाल देंगे। जैसे ही घी हमारा गर्म होगा हम इसमें हाफ टी स्पून हींग डाल देंगे और दो सूखी लाल मिर्च। तो लाल मिर्च को अच्छा सा कलर आने देंगे। अब हम यहाँ पे फ्लेम ऑफ कर देंगे और 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और इसी तड़के को हम गरम-गरम दाल में डाल देंगे। इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे और साथ ही में इसे धनिया से गार्निश कर देंगे। तैयार है हमारी ढाबा स्टाइल दाल। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो है ना बहुत ही आसान और झटपट रेसिपी। आप भी इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको ये ढाबा स्टाइल दाल कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye.